अगर आप Paytm एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं और Paytm से किसी भी तरह का ट्रांजैक्शन जैसे कि money transfer, add money, bill payment या रिचार्ज वगैरह करते हैं तो उस ट्रांजैक्शन पर Paytm की तरफ से आपको कैशबैक पॉइंट्स दिए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारे पास 3608 Paytm Cashback Points हैं जो कि मुझे Paytm से ट्रांजैक्शन करने पर मिले हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको मैं लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप Paytm के इस कैशबैक पॉइंट्स को अपने Paytm balance में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी किस तरह से आप इसे रिडीम करके यूज़ कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे YouTube channel Tech with UF को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पर टिक कर दें ताकि आने वाली इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके अलावा लेटेस्ट अपडेट और कैशबैक ऑफर के लिए आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप Paytm एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर आपको मैं पहले दिखा देता हूँ कि अभी हमारे Paytm wallet में कितना बैलेंस अवेलेबल है। तो यहाँ माई Paytm वाले सेक्शन में बैलेंस एंड हिस्ट्री के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं अभी हमारे Paytm balance में चार रुपये है। चलिए अब Paytm Cashback Points को अपने Paytm balance में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसके लिए Paytm के होम स्क्रीन में ऊपर लेफ्ट साइड में प्रोफाइल वाले आइकन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कैशबैक एंड ऑफर्स का एक ऑप्शन मिलेगा। सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो Paytm Cashback वाले पेज पर आप आ जाएंगे। जितने भी कैशबैक पॉइंट्स आपके होंगे वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर हमारे पास जो कैशबैक पॉइंट्स है इसे हम अपने Paytm balance में कन्वर्ट करने वाले हैं, तो इसके लिए सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ स्क्रॉल करके सबसे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर convert points to Paytm balance का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अलग-अलग गिफ्ट वाउचर देखने को मिलेंगे। पहला गिफ्ट वाउचर दस रुपये का है और उसके बाद पचास रुपये, सौ रुपये और ढाई सौ रुपये का गिफ्ट वाउचर यहाँ पर है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ये देखना है कि आपके पास कितने कैशबैक पॉइंट्स अवेलेबल हैं, उसी के हिसाब से आप यहाँ पर इसमें से किसी भी गिफ्ट वाउचर को रिडीम करके अपने Paytm balance में कन्वर्ट कर सकते हैं।
जैसे कि दस रुपये वाला गिफ्ट वाउचर अगर हम लेना चाहें तो हमारे पास मिनिमम एक हज़ार पॉइंट्स होने चाहिए। इसी तरह पचास रुपये वाले गिफ्ट वाउचर को लेने के लिए पाँच हज़ार पॉइंट्स होने चाहिए। सौ रुपये के लिए दस हज़ार और ढाई सौ रुपये का वाउचर लेने के लिए पच्चीस हज़ार पॉइंट्स होने चाहिए। हमारे पास तीन हज़ार छः सौ कैशबैक पॉइंट्स हैं तो यहाँ पर हम तीन हज़ार पॉइंट्स के बदले दस रुपये वाला तीन गिफ्ट वाउचर रिडीम कर सकते हैं। यानी तीन हज़ार पॉइंट्स के बदले तीस रुपये हम अपने Paytm बैलेंस में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर अभी हम आपको दस रुपये वाला एक गिफ्ट वाउचर रिडीम करके दिखाते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर इस तरह से स्वाइप टू रिडीम करना है। जैसे ही स्वाइप टू रिडीम करेंगे तो आपका जो Paytm Cashback Points होगा वो रिडीम होकर आपके Paytm बैलेंस में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा दस रुपये का गिफ्ट वाउचर सक्सेसफुली रिडीम होकर Paytm बैलेंस में ऐड हो चुका है। Paytm के होम स्क्रीन में बैक आएंगे और यहाँ बैलेंस एंड हिस्ट्री के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हमारे Paytm बैलेंस में दस रुपये का गिफ्ट वाउचर ऐड हो चुका है। अब आप इस बैलेंस का इस्तेमाल मोबाइल रिचार्ज, बिल पेमेंट या शॉपिंग वगैरह में आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह से यहाँ पर आपके जितने भी कैशबैक पॉइंट्स होंगे उसी के हिसाब से आप यहाँ पर गिफ्ट वाउचर को रिडीम करके अपने Paytm बैलेंस में कन्वर्ट कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें।